कुकरी किचन में आप सभी का स्वागत है आज मैं बनाऊंगी इंस्टेंट रेड सॉस पास्ता बनता है ये बच्चो और बडो दोनों को ही ये पास्ता बहत ही टेस्टी लगता है तो अगर मेरी ए रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए अब स्टार्ट करते हैं रेसिपी मैंने लिए दो कब पास्ता पांच से चे बेबी कॉन एक स्लाइजड अनियन एक गाजर एक शिम्ला मिर्च और एक कप स्वीट कॉन अब एक पैन लेंगे उसमें हम डालेंगे एक लीटर पानी फ्लेम को हमने हाई रखना है और पानी को उबाल लेंगे अब हम एड़ करेंगे एक चोटी चमश नमक और एक चोटी चमश ओईल जब पानी अच्छे से उबल जाएगा तब हम एड़ करेंगे पास्ता इसे मिक्स कर लेंगे और कम से कम 15-20 मिर तक हम इसे पका लेंगे पास्ता को ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना जब 90% पास्ता पक जाए तब हम इसे हम निकाल लेंगे कैस बंद कर देते हैं थोड़ा सा स्टॉक लेंगे हम इसका ताकि हम इसका यूज ग्रेवी में कर सके अब हम पास्ता को स्टेनर में निकाल लेंगे इकड़ाई लेंगे उसमें मैं डालूंगी तीन बड़े चम्मच ऑईल और हम एड़ करेंगे प्यास प्यास को एक मिनट के लिए ही हमें कुक करना है अब प्यास पक गया है अब हम इसमें आड़ करेंगे गाजर, बेबी कॉन और स्वीट कॉन इन सभी को मिक्स कर लेते हैं और दो से तीन मिनट तक के लिए इन्हें पका लेते हैं अब गैस को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे अब हम एड़ करेंगे चार बड़े चम्मच रेडी मेड पास्ता सॉस यह बहुत असानी से पास्ता सॉस मिल जाती है मार्किट में किसी भी ब्रैंड की आप यह यूज कर सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम एड़ करेंगे दो बड़े चम्मच रेड चिली सॉस और तीन बड़े चम्मच टमैटो कैचप फ्रेंड्स आपके पास अगर रेड चिली सॉस नहीं है तो आप ग्रीन चिली सॉस भी डाल सकते हैं अब सभी सॉसिस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम एड़ करेंगे आदी चोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर स्वाद अनुसार नमक डालेंगे नमक ज्यादा नहीं डालना क्योंकि सॉसिज में भी नमक होता है अब सभी चीजों को पका लेंगे सिर्फ एक मिनट के लिए हमें पकाना है अब हम एड़ करेंगे पास्ता स्टॉक और कैप्सिकम लास्ट में मैंने इसलिए डाली है क्योंकि हमें इसे ज्यादा नहीं पकाना अब हम डालेंगे एक चोटी चम्मच और अधी चिली फ्लेक्स चिली फ्लेक्स आप ज्यादा डालना चाहते हैं आप ज्यादा भी डाल सकते हैं एक मिन तक इसको पकाने के बाद अब हम इसमें हमारा पास्ता एड कर देंगे जो हमने बॉइल करके रखा हुआ था यह रेसिपी बहुत ही जल्दी बनती है इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता अगर आपने सबजियां पहले से कट की हुई है तो 5-10 मिनिट्स में हमारा यह पास्ता रेडी हो जाता है अच्छे से इस पास्ता को हम मिक्स कर लेंगे पास्ता को हम 5-7 मिनिट तक पका लेंगे ताकि सारी सॉसिस अच्छे से पास्ता में मिल जाएं पास्ता अब बिल्कुल तयार है देखिए बिल्कुल हमारे पास्ता रेडी हो चुका है इसे गर्म गर्म सर्व कीजिए तोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आये तो प्लीज मुझे कमेंट के जरीए जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना और शेयर करना ना भूलें थेंक यू पर वाचिंग मैं चैनल